Stock market के ऐसे पाँच डिफेंस स्टॉक जिनको डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से बहुत ही बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स मिले हैं, ऑर्डर्स मिले हैं। अभी ये जो यहाँ पर डिफेंस मिनिस्ट्री इंडिया की, उन्होंने यहाँ पर रिसेंटली एक बहुत ही बड़ा अनाउंसमेंट किया, thirty six thousand four hundred crore rupees के टोटल मल्टी डील्स यहाँ पर करे गए हैं अलग अलग इंडिया की ही कंपनियों के साथ। अभी यहाँ पर से ये सारे के सारे जो डील्स है वो मेक इन इंडिया के तहत करे गए हैं। मतलब यहाँ पर से ये जो सारा का सारा जो यहाँ पर ऑर्डर है वो इंडिया की ही कंपनी को दिया गया है, कोई भी बाहर की कंपनी नहीं है यहाँ पर। ये एक बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है, ठीक है। अभी यहाँ पर से इंडिया के अंदर ये जो ऑर्डर्स दिए गए हैं वो हमारी army, navy and air force के लिए यहाँ पर ये सारे ही ऑर्डर्स दिए गए हैं, ठीक है। यहाँ पर से कंपनी कुछ यहाँ पर बड़ी कंपनियों का नाम आ रहा है। सबसे पहली कंपनी का नाम आ रहा है जिसका नाम है Bharat Electronics. इस कंपनी को टोटल 5498 करोड़ रुपीस का ऑर्डर मिला है, जहाँ पर से कंपनी ने टोटल 10 एमओयू साइन किए हैं, मतलब कॉन्ट्रैक्ट साइन किए हैं। इसे इसके अंदर आप लोग देखने जाओगे तो भाई एक तो डिफेंस एंड मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटी को यहाँ पर और ज़्यादा इंक्रीज़ करना है, जिसमें यहाँ पर कंपनी को कौन कौन से ऑर्डर है वो दिखा देता हूँ। तो यार एयरफोर्स के टोटल दो ऑर्डर्स है। ये सारी चीज़ें मैं पढ़ने जाऊँगा ना तो बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा, इसलिए यहाँ पर से मैं आप लोगों को सारे ऑर्डर्स यहाँ पर दिखा देता हूँ, आप लोग पॉज करके देख लेना। अभी यहाँ पर से आर्मी के लिए यहाँ पर एक ऑर्डर दिया गया है जहाँ पर automated air defence controller and reporting system बनानी है। और इसी के साथ साथ नेवी की बात करें तो नेवी के लिए कुछ यहाँ पर से radar system and radio frequency capture and वो सारे चीज़ें यहाँ पर इन्होंने यहाँ पर चार टोटल ऑर्डर्स यहाँ पर चार पांच ऑर्डर्स यहाँ पर से देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार के टोटल दस यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट्स करे गए हैं Bharat Electronics इस कंपनी के साथ, ठीक है। अभी यहाँ पर से इसी आर्टिकल मतलब दूसरे आर्टिकल में देखने जाओगे तो इसमें यहाँ पर से एक और कॉन्ट्रैक्ट भी किया गया है 1700 करोड़ रुपीस का नेवल फायर कंट्रोल सिस्टम बनाने के लिए। तो ये एक एडिशनल यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट है जो यहाँ पर BEL को मिलता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। जिसमें यहाँ पर से कंपनी को जैसे मैंने बताया कि भाई naval fighter naval gun fighter fire controller जैसी यहाँ पर सिस्टम इनको बनानी है। एग्जैक्टली मेरे को मालूम नहीं है क्या यहाँ पर ये प्रोडक्ट है, बाकी यार आप लोगों को पता है तो बताना कमेंट सेक्शन में। और अभी यहाँ पर से ये जो ऑर्डर है ना, दोनों ही ऑर्डर्स मिलने की वजह से आज के दिन Bharat Electronics के शेयर में आठ प्रतिशत के करीब की तेजी देखने को मिली थी और कंपनी का शेयर यहाँ पर से आज के दिन ओवरऑल यहाँ पर ऊपर ही देखने को मिला। पूरे ही दिन एक अच्छी तेजी के बाद गैप अप ओपनिंग के साथ एक एक ही रेंज के अंदर कंपनी का शेयर चलता हुआ देखने को मिला, ठीक है। इस कंपनी के ऊपर ज़रूर से नज़र रखना। बाकी यार Bharat Electronics लॉन्ग टर्म के लिए कंपनी यहाँ पर बढ़िया लगती है। बाकी आप लोग यहाँ पर डिफेंस सेक्टर के अंदर कोई कंपनी को मतलब इन्वेस्टमेंट के लिए आ, देख रहे हो तो आप लोगों को मैं दिखाता हूँ आगे कौन सी कंपनी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। इसी के साथ साथ एक और यहाँ पर से ऑर्डर मिलता हुआ नज़र आ रहा है, जिसका यहाँ पर जो अमाउंट है वो eight thousand one hundred.
61 करोड़ रुपए के कॉन्ट्रैक्ट साइन किए गए हैं। BDL करके एक कंपनी है, Bharat Dynamics लिमिटेड करके, ये जो यहाँ पर कंपनी को इतने करोड़ रुपीस का यहाँ पर ऑर्डर मिला है, जहाँ पर आकाश वेपन सिस्टम इनको यहाँ पर बनानी है। और इसी के साथ साथ कुछ यहाँ पर Hyderabad based defence public sector की आ, कुछ यहाँ पर यूनिट्स की तरफ से भी two hundred sixty one crore rupees के आसपास का ऑर्डर है, यहाँ पर से कंपनी को counter measure measure dispensing system इनको बनाना है। ऑर्डर्स है वो BDL को मिलते हुए नजर आ रहे हैं। और Bharat Dynamics ये जो यहाँ पर कंपनी ना, ये आने वाले समय में, आने वाले तीन साल के अंदर ही अंदर ये ऑर्डर्स को फुलफिल करती हुई नज़र आ जाएगी, ठीक है। तो ये एक यहाँ पर अपडेट निकल के आ रही है BDL को लेकर, जिसकी वजह से आज के दिन कंपनी के शेयर में अच्छी तेज़ी देखने को मिली थी क्लोजिंग के टाइम में भी, और उसके साथ ही चार प्रतिशत के आसपास की तेज़ी थी टॉप टू बॉटम हम देखने जाएंगे तो, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग ज़रूर से ध्यान में रख के चलना। नौ सौ अस्सी रुपये के अराउंड कंपनी का शेयर ट्रेड हो रहा है। पिछले छः महीने के अंदर या एक साल के अंदर देखने जाओगे तो कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स को पैसा बना कर ही दिया है। हमारा मार्केट ने जितना पैसा नहीं बना कर दिया ना, उससे कई गुना ज़्यादा इस कंपनी ने पैसा बना कर दिया है, ठीक है। तो इसको ज़रूर से नज़र में रख के चलना। अगली यहाँ पर से कंपनी आ जाती है जिसका नाम है HAL, Hindustan Aeronautics limited. इस कंपनी को यहाँ पर से इनका जो महाराष्ट्र वाला यूनिट है, नासिक वाला, उनको यहाँ पर ऑर्डर मिला है six thousand eight hundred twenty eight crore rupees का, जहाँ पर से कंपनी को एयरक्राफ्ट कॉन्ट्रैक्ट है। तो यार एयरक्राफ्ट से यहाँ पर इनको बनाने होंगे, तो यार ऐसा कुछ यहाँ पर कंपनी की तरफ से अनाउंसमेंट है। अभी यहाँ पर से ये जो एयरक्राफ्ट का नाम भी आप लोग देख सकते हो, manufacturing seventy H T T forty aircraft. तो यार ये जो यहाँ पर से एयरक्राफ्ट है कंपनी को बनाना है, और जिसके लिए कंपनी को यहाँ पर six thousand eight hundred twenty eight crore rupees का ऑर्डर मिलता हुआ नजर आ रहा है। ये एयरक्राफ्ट पर आप लोग फोटो भी देख सकते हो ताकि आप लोग यहाँ पर इजीली समझ पाओ, ठीक है। अभी यहाँ पर से हमारी गवर्नमेंट इतना ज़्यादा पैसा खर्च कर रही है इस डिफेंस सेक्टर के अंदर, देखते हुए इसका यहाँ पर क्या यूसेज आता है। यूसेज ना आए तो ही अच्छा है। बाकी यार एक और चीज़ यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, जैसे मैंने बताया था कि डिफेंस सेक्टर की एक बेहतरीन कंपनी बताऊंगा जहां पर लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट कर सकती हो, वो कंपनी है HAL। HAL के अंदर मैं पर्सनली भी यहाँ पर इन्वेस्टमेंट आज से कुछ टाइम पहले किया था, और उसके बाद यहाँ पर से यही लेवल्स के आसपास मैंने इस कंपनी के शेयर में से प्रॉफिट बुकिंग कर लिया। अभी मेरे होल्डिंग्स में कोई भी शेयर नहीं है। बाकी यार ये कंपनी बढ़िया कंपनी है, अपने शेयर होल्डर्स को अच्छा पैसा बनाकर दे सकती है, ठीक है। तो इन्वेस्टेड हो तो होल्ड रखना, इन्वेस्टेड नहीं हो तो ये कंपनी के शेयर में यहाँ पर लोअर लेवल्स के ऊपर खरीदारी करके चल सकते हो, ठीक है। अगली कंपनी आ जाती है Cochin Shipyard करके, जिसको यहाँ पर nine thousand eight hundred four point ninety eight crore रुपये का ऑर्डर है, जहाँ पर से कंपनी को ये construct of six वेसल करके यहाँ पर मतलब पता नहीं ये जो प्रोडक्ट है वो क्या है, पर कंपनी को यहाँ पर वेसल्स बनानी है। तो यार ये जो वेसल्स बनाने के लिए कंपनी को इतने करोड़ रुपीज़ का ऑर्डर मिला है, ठीक है। तो ये कुछ यहाँ पर ध्यान रख के चलना। और इसी के साथ साथ Garden Reach Shipbuilder करके एक कंपनी है जिसको यहाँ पर तीन हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपये इसका ऑर्डर मिला है। ये इस कंपनी को यहाँ पर पेट्रोल वेसल्स बनानी है। एस्टिमेटेड कॉस्ट लिखा हुआ है यहाँ पर। बाकी यार ये वेसल क्या होता है सबसे पहले वो दिखा देता हूँ, क्योंकि यार मेरे को भी नहीं पता है, तो यार वो भी देख लेते हैं, इन दो ये चीज़ का फोटो देख लेते हैं, ठीक है। वेसल कुछ इस प्रकार की यहाँ पर बोट होती है जिसके ऊपर लोग यहाँ पर से बैठते हैं और रेडारिंग एंड वो सारी चीज़ें करता है। कभी कभी यहाँ पर से जो पेट्रोलिंग करना होता है वो भी यहाँ पर ऐसे शिप में से करा जाता है, ठीक है। तो ये एक यहाँ पर से वेसल है, वो यहाँ पर कंपनी को बनानी है, दो कंपनियों को ऑर्डर मिला है, ठीक है। और इसकी वजह से आज के दिन Cochin Shipyard के शेयर में भी आज के दिन अच्छी तेज़ी देखने को मिली थी। छः प्रतिशत के अराउंड कंपनी का शेयर ओपन हुआ था और उसके बाद कंपनी के शेयर में प्रॉफिट बुकिंग प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। अगली यहाँ पर से कंपनी देखने को मिल जाती है ग्रीन रिच शिपयार्ड, और ये जो कंपनी के शेयर में भी आज के दिन लोअर लेवल मतलब ऊपर के लेवल से यहाँ पर कंपनी के शेयर में प्रॉफिट बुकिंग आई। ओवरऑल ये कंपनी ने भी सात प्रतिशत के करीब की यहाँ पर तेजी दिखाई थी, ठीक है। बाकी यार आप लोग यहाँ पर से इनमें से किसी भी कंपनी के अंदर इन्वेस्टेड हो तो मैं पर्सनली यार एक कंपनी को, को लेकर बहुत ज़्यादा बुलिश हूँ जिसका नाम है HAL Hindustan Aeronautics. बाकी BEL and BDL ये दोनों ही कंपनियां भी अच्छी है, आप लोगों को यहाँ पर अच्छे लेवल्स के ऊपर मिलता है कंपनी का शेयर, तो ज़रूर से इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है, ठीक है। कौन कौन से लेवल्स के ऊपर इन्वेस्टमेंट करने के मौके हैं इसकी बात करें तो भाई कंपनी के शेयर में ये जो डीप आया था रिसेंटली उन लेवल्स के आसपास या अभी नाइन्टी टू रुपीज़ के आसपास कंपनी का शेयर मिलता है, तो इस कंपनी के शेयर में इन्वेस्टमेंट करने का मौका है, ठीक है। इसी के साथ साथ यहाँ पर एक और कंपनी जैसे मैंने बताया BDL, इसकी बात करें तो यार ये कंपनी के शेयर में यहाँ पर से अभी तो यार ब्रेकआउट के करीब कंपनी का शेयर आ चुका है, ब्रेकआउट दे देता है तो यार सपोर्ट पर खरीदेंगे, या यहाँ पर से कंपनी के शेयर में वापस से गिरावट आती है, तेजी के बाद बहुत बार गिरावट आती है तो गिरावट पर हम वापस से इन लेवल्स के ऊपर खरीदारी करेंगे, ऐसा मेरा प्लान है, ठीक है। तो ये मैंने कुछ यहाँ पर से प्लान बता दिए। बाकी जैसे ही लेवल्स यहाँ पर आएंगे कुछ अच्छे खरीदारी करने के टेक्निकल बेस के ऊपर आप लोगों को वीडियोस के अंदर मैं बता दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर रखना। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Good bye of good bye, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.